हेलो दोस्तों, nifty analysis का इस वीडियो पे हम देखने वाले हैं nifty आने वाले कुछ दिन के लिए कौन सी दिशा पे अपना ट्रेंड दिखाएगा। क्या nifty इधर से ये वाला जो हाई आज इसने बनाए हैं इसको तोड़ के और भी अप साइड पे जाएगा और bank nifty की तरह बहुत ज्यादा बुलिश होकर अपने ऑल टाइम हाई को अभी के अभी तोड़ने के लिए जाएगा, या फिर nifty इधर से फॉल कर सकते हैं। लेकिन ये पॉसिबिलिटी डिस्कशन करने से पहले मैं ये दिखाना चाहूंगा कि nifty पे ये कल जो मैंने वीडियो बनाया था उधर मैंने क्लियरली डिस्कशन किया था as per Elliott wave theory, Fibonacci and harmonic patterns कि nifty जो है इधर से गिर सकते हैं और अपना ये वाला जो 38% का जो लेवल है जिसको मैंने बहुत अच्छे से आप लोगों के साथ डिस्कशन किया था कल ही, उस लेवल तक आने का पॉसिबिलिटी है और then में भी मार्केट इधर से अप साइड पे जाने का पॉसिबिलिटी दिखाएगा। बट ये वाला जो है ये 38% होना चाहिए हमारा पहला टारगेट नॉर्मली। और उसके बाद आप देख भी पा रहे हैं कि ये जो 38% का जो लेवल है मार्केट उस जगह के एकदम करीब करीब तक आ गया था। तो अभी बात यह है कि मार्केट जो है ये कल कौन सी दिशा पे जा सकते हैं और आने वाले कुछ दिनों के लिए कौन सी ट्रेंड पकड़ सकते हैं। इसके लिए मैं nifty एंड bank nifty दोनों का एक कॉम्पैरेटिव एनालिसिस करूंगा, क्योंकि अभी तक मैं सिर्फ nifty को दिखाता था क्योंकि bank nifty वही करता था जो nifty करता था। बट अभी जो मुझे लग रहा है bank nifty पे स्पेशली बड़ा टाइम फ्रेम पे आप लोगों को मेरा जो व्यू है वो दिखाना थोड़ा जरूरी हो गए हैं। और जिन लोगों को पता नहीं कि ये सब मार्किंग मैं क्या कर रहा हूँ तो वो लोग काइंडली हमारा जो पिछला वाला कुछ वीडियोस है उधर जाकर देखे, इससे आप लोगों को एक कंप्लीटली आइडिया आ जाएगा कि ये सब कुछ जो मार्किंग है या फिर ये Elliott Wave Theory क्या है। तो अभी बात यह है कि जो nifty पे अभी अगर आप मुझसे पूछे कि क्या है बड़ा टाइम फ्रेम, जैसे कि डेली टाइम फ्रेम पे या 2 आवर का टाइम फ्रेम पे, स्पेशली डेली या जितना बड़ा टाइम फ्रेम पे आप अगर मुझसे पूछेंगे तो अभी nifty जो मुझे लग रहा है nifty का ट्रेंड है बाई इन डीप अभी के लिए भी, यानी कि nifty जितना नीचे आएगा उधर ऐसा कुछ एक पॉकेट जैसा बनाएगा एंड then इधर से कुछ लोग बाई करेंगे तो इधर से वो फिर से अपसाइड पे जाएगा। और nifty बोलिए या फिर कोई भी मार्केट, जब बुल मार्केट चलते हैं ना तो उसके अंदर ऐसा बीच बीच में ऐसा ही एक शार्प फॉल आते हैं, चाहे वो गैप के माध्यम से हो या फिर जो इधर ऐसे दिखाए थे तो ऐसा शार्प फॉल्स नॉर्मली आते हैं। ये होता है बुल मार्केट का एक शेकआउट का प्रोसेस। तो ये वाला जो गैप डाउन हुआ है या फिर ऐसा ही कुछ एक आध गैप डाउन से या फिर एक शार्प फॉल से आप लोगों को ये समझना नहीं चाहिए कि मार्केट जो है अचानक से बियरिश हो गए हैं, ऐसा पैनिक नहीं होना है पहली बात। तो nifty इधर से क्या कर सकते हैं उसके लिए मैं दो टाइप का पॉसिबिलिटी दिखाना चाहूंगा, उसके बाद bank nifty पे जाना चाहूंगा। nifty जो है अपना ये 1 आवर का यानी कि एक मीडियम टाइम फ्रेम पे अगर आप देखें तो इधर जो मुझे लग रहा है इधर दो पॉसिबिलिटी है। उनमें से एक है कि ये जो है ये ए बी सी मिलाकर मार्केट जो है अपना ए बनाए हैं, ए बी सी करके मार्केट जो है ये अपना बी बना चुके हैं एंड then ये 1 2 3 4 5 करके आएगा, जो as per Elliott wave theory बोला जाता है। ये है आपका एक फ्लैट पैटर्न। ओके, ये जो है ये आपका एक फ्लैट पैटर्न हो सकते हैं या फिर इरेगुलर फ्लैट बोल सकते हैं।
तो ये जो है ये आपका एक पैटर्न बना सकते हैं, ये आपका एक काउंट आप ले सकते हैं। लेकिन इसके लिए ये वाला जो हाई इसने बनाया इस हाई को होल्ड करना जरूरी है। नॉर्मली हम ये एक्सपेक्ट नहीं करेंगे कि मार्केट इधर से लगातार हाई पे हाई बनाते जाए और ये वाला पॉसिबिलिटी को हम होल्ड करेंगे, ये नॉर्मली होगा नहीं। बट इधर एक बात है, वो ये है कि ये जो इरेगुलर फ्लैट है ये इसका नाम ही इरेगुलर है, क्योंकि ये इरेगुलर है मतलब ये रेगुलरली आते नहीं है, तो इसलिए इसको मैं हमेशा एक ऑड काउंट मान के चलता हूँ। तो हमारा मेन काउंट यानी कि दूसरा एक काउंट जो है वो क्या हो सकते हैं, उसके लिए ये मैं nifty का टू our का चार्ट पे जाकर ये दिखाना चाहूंगा कि इधर जो मैं इससे पहले मार्क कर रहा था जो वन टू थ्री ये जो है ये आपका एक फोर्थ वेव हो गया एंड then जो है ये फिफ्थ के लिए आगे बढ़ चुके हैं। तो ये जगह तक मैं मार्क कर रहा था, इसके अंदर जाकर जो मैं अभी दिखाऊंगा वन टू थ्री फोर फाइव, तो इसके बाद मार्केट थोड़ा नीचे आएगा, ये हमारा एक्सपेक्टेशन था। जो मार्केट ने गैप अप पे थोड़ा आए हैं बट इसके बाद जो है बड़ा टाइम फ्रेम पर भी ये थोड़ा रिट्रेस करेगा, ये हमारा एक एक्सपेक्टेशन हो सकते हैं जो बहुत ही नॉर्मल है। तो इधर एक दूसरा जो पॉसिबिलिटी है उसको देखने के लिए हम nifty का पंद्रह मिनट का चार्ट पे आ गए। तो इधर जो मुझे लग रहा है कि जो दूसरा पॉसिबिलिटी हो सकते हैं वो ये है कि nifty का बड़ा टाइम फ्रेम का फिफ्थ वेव के अंदर ये जो है ये वन टू थ्री फोर फाइव करके ये फिफ्थ कंप्लीट कर दिया। तो इधर एक दूसरा पॉसिबिलिटी जो हो सकते हैं यह है ये बड़ा वाला फिफ्थ के अंदर का वन, ये जो है ये बड़ा वाला फिफ्थ के अंदर का ये हो गया आपका टू, तो ये फिफ्थ का अंदर का टू, then ये फिफ्थ के अंदर का थ्री, फिफ्थ के अंदर का फोर, फिफ्थ के अंदर का फाइव, ऐसा करेगा, तब जाकर ये जो बड़ा वाला फिफ्थ है ये कंप्लीट होगा। ये एक पॉसिबिलिटी मुझे लग रहे हैं। तो अब बात ये होता है कि मार्केट जो है इधर से ये ए बी सी करके ऐसा नीचे आने का कोशिश करेगा, या फिर इधर जो दूसरा एक पॉसिबिलिटी मैं बोल रहा हूँ कि ये वन टू थ्री फोर फाइव करके और भी अप साइड पे जाएगा, जो मेरा एक ऑल्टरनेट काउंट है यानी कि एक दूसरा काउंट है, कौन सी काउंट सही होगा उसके लिए मुझे लग रहा है कि थोड़ा अपेक्षा करना पड़ेगा। ये वाला जो हाई है इस हाई को मार्केट अगर तोड़ के थोड़ा बहुत ही अप साइड पे जाने का प्रयास करेगा तो मैं भी तब जाकर इसको मैं ये फाइव के अंदर का one two three four five mark करूंगा, और अगर किसी कारण ये वाला जो हाई है ये होल्ड कर गया तो मैं जो ये वाला जो जगह इसको वन टू थ्री फोर फाइव का एक पॉसिबिलिटी nifty का पहले पंद्रह मिनट का चार्ट पे मैं मार्क करना चाहूंगा। तो ये ए, ये बी एंड then ये जो होगा ये होगा हमारा सी। तो मोटा मोटा ये एक आपका रेगुलर फ्लैट nifty बना सकते हैं जो हमारा मेन एक्सपेक्टेशन है, बट ये तब तक वैलिड है जब तक ये वाला जो हाई है इसके ऊपर ना जा रहे हैं। तो अब बात यह है कि मैं अगर ये पॉसिबिलिटी दिखा रहा हूँ कि nifty इधर से नीचे आ सकते, तो फिर मैं क्यों ये बोल रहा हूँ कि bank nifty भी अप साइड पे जा रहे हैं और अपना ऑल टाइम हाई को तोड़ सकते हैं, या फिर ये जो हमारा nifty है ये भी अभी बाय ऑन डीप है, यानी कि जितना नीचे जाएगा nifty पे अभी बाय करेंगे nifty और भी अप साइड पे जाएगा। तो फिर ये मैं क्यों बोल रहा हूँ, उसके पीछे कारण ये है कि nifty जो है इधर सपोज कि ये जो मैं पॉसिबिलिटी दिखा रहा हूँ ये ए है, ये बी है एंड ये जो है ये आपका सी है। तो ये आपका ए बी सी मिलाकर अगर फ्लैट हो गया तो क्या ये ए बी सी फ्लैट होने के बाद मार्केट जो है ये बहुत शार्पली ऐसा चले जाते हैं, ये वाला जो सी होगा क्या ऐसा हो सकता है ये वाला सी बहुत ही इतना नीचे चले जाए? ऐसा नहीं हो सकता, ठीक है।
ये रेगुलर फ्लैट मतलब ये सी जो है ये से थोड़ा सा नीचे आएगा, बट उसके बाद मार्केट इधर से अपसाइड पे जाने का प्रयास करेगा। तो इसका मतलब यह है कि मार्केट जो है इधर से फाइव वेव जो शार्प डिक्लाइन होते हैं, जिसको आप वन फिर ये टू फिर ये थ्री फिर ये फोर फिर ये फाइव मार्क करेंगे, ये वाला पॉसिबिलिटी अभी के लिए nifty आज का जो पैटर्न बनाए हैं उस पर ये वाला पॉसिबिलिटी मुझे नहीं लग रहा कि nifty इतना ज़्यादा डिक्लाइन करेगा जितना यूएस मार्केट कर रहे हैं या फिर जो दूसरा मार्केट्स कर रहे हैं उतना मुझे नहीं लग रहा। और ये वाला पॉसिबिलिटी नहीं लग रहा, इसीलिए ये जो nifty का वन आवर का जब टाइम फ्रेम में मैं दिखा रहा था कि ये जो है पूरा का पूरा ए, ये है आपका इरेगुलर जो है बी एंड then ये वन टू थ्री फोर फाइव करके सी आएगा, इसीलिए मैं इसको एक ऑल्टरनेट काउंट के तौर पे रखना चाहता हूँ कि सी के लिए ये इतना आएगा और ये वाला जो लो है इसको तोड़ के और भी इतना शार्पली डिक्लाइन करेगा जो लगभग आपका सत्रह हज़ार दो सौ या उससे भी नीचे चला जाएगा, ये मुझे अभी के लिए नहीं लग रहा। तो इसीलिए मैं मल्टी टाइम फ्रेम एनालिसिस के तहत मैं एक्सपेक्ट कर रहा हूँ कि nifty जो है अभी भी बाई ऑन डीपी है। तो अब बात ये होता है कि बहुत सारे लोग जो मुझसे आज सवाल पूछ रहे थे टेलीग्राम पे या फिर व्हाट्सएप पर भी, वो ये है कि ये वाला जो जगह है ये तो बहुत एक बड़ा गैप पे खोल गया और हमारा जो थर्टी एट परसेंट का लेवल जो मैं कल भी दिखा चुका था लाइव मार्केट पर भी ये वाला एक पॉसिबिलिटी मैं डिस्कशन कर चुका था। तो मैं आपसे ये पूछना चाहता हूँ कि ये वाला जो डीप है वो क्या है, मतलब वो थ्री वेव मानेंगे या फाइव वेव फिफ्थ वेव मानेंगे। बहुत सारे लोग इसके लिए दूसरा मार्केट का इस्तेमाल करते हैं, मतलब दूसरा मार्केट जहां पर इतना बड़ा गैप नहीं हुआ उसको देखकर इसको वन टू थ्री फोर फाइव या ए बी सी मार्क करने का कोशिश करते हैं। तो आप क्या करेंगे वो भी मैं दिखाऊंगा, बट उससे पहले मैं bank nifty पे थोड़ा दिखाना चाहूंगा बड़ा टाइम फ्रेम पे मेरा काउंट क्या है। जहां पर nifty पे मैं आप लोगों को बहुत बार दिखा चुका था कि ये बार जो लो है इसको मैं जीरो मान के मोटा मोटा इसको वन टू थ्री फोर फाइव हो गया nifty पे, एंड then जो है ये ए बी सी या डब्ल्यू एक्स वाई जेड या फिर जो इधर ट्रायंगल का पॉसिबिलिटी लेकर ऑल्टरनेटिव काउंट भी दिखाया था, ये nifty कर सकते हैं, मैं nifty पे दिखा रहा था। बट अगर आप bank nifty की बात करें तो bank nifty पहली बात है ये इस वाला जो लो है इसको मैंने जीरो पॉइंट नहीं माना, यानी कि वेव वन का जो स्टार्टिंग होता है जीरो पॉइंट से, तो इसको मैंने जीरो माना, तो ये वन है टू है थ्री है, तो ये वाला जो जगह है इसको आप फोर और फाइव मार्क कर सकते हैं, बट मुझे नहीं लग रहा कि इसको फोर और इसको फाइव मार्क करना nifty की तरह bank nifty पर भी ये सही रहेगा। उसके पीछे दो तीन कारण है कि ये वाला जो सेकेंड वेव है ये अगर शार्प हुए हैं तो ये फोर्थ वेव भी इतना शार्प होना नहीं चाहिए। तो इस पर प्राइस वाइज देखे, टाइम वाइज देखे, पैटर्न वाइज देखे, ठीक है, ये कोई खास ऑल्टरनेशन नहीं दिखाए हैं। पहली बात, ये सेकेंड वेव अगर शार्प है तो फोर्थ वेव को हम एक्सपेक्ट करेंगे कि ऐसा फ्लैट या ऐसा ट्रायंगल जैसा कुछ बने। तो ये जो है ये आपका फर्स्ट वेव है, ये अगर सेकेंड वेव है तो ये थर्ड वेव है। उसके बाद मेरा एक्सपेक्टेशन है कि ये जो है ये पूरा का पूरा आपका फोर्थ वेव है, ये मे भी आपका डब्ल्यू एक्स वाई हो सकते हैं। और दूसरा एक कारण है कि जो मैं बाद में किसी दिन वीकेंड का वीडियो पे या वेबिनार पे डिस्कशन करूंगा, अभी के लिए मैं मोटा मोटा ये बता दे रहा हूँ कि ये जो है इसको मैं फोर और इसके बाद इसको फाइव भी मार्क नहीं करना चाहता हूँ, क्योंकि इसके अंदर मुझे क्लियर फिफ्थ वेव का इंपल्स नहीं दिख रहा। इसके अंदर जो मुझे दिख रहा है कुछ इस तरीके से, मे बी ए बी सी मिलाकर डब्ल्यू, फिर इधर कुछ एक्स, फिर इधर जो है ए वाई, ऐसे ही कुछ दिख रहा है। मतलब ये बड़ा वाला जो एक्स है, इस एक्स के अंदर का ये जो एक सब वेव्स दिख रहा है वो करेक्टिव राइज दिख रहा है। ऑब्वियसली ये शार्पली हुए हैं, बट फिर भी ये करेक्टिव राइज मुझे लग रहे हैं। तो इसीलिए ये जो पूरा वाला जो भी मार्केट पे हुआ है इसको मैं फोर्थ वेव मार्क करना चाहता हूँ अभी भी bank nifty पे। तो bank nifty जो है अपना ऑल टाइम हाई को तोड़ तो रहा है, बट इसको मैं एक्चुअली बड़ा वाला जो फिफ्थ वेव है डेली टाइम फ्रेम पे, इस फिफ्थ का पार्ट में मानना चाह रहा हूँ। बट जहां पर nifty पे अगर आप देखना चाहें तो nifty पे मेरा काउंट जो है, पहले मैं bank nifty की तरह ही nifty को भी मार्क कर रहा था, बट बाद में मैंने उसको मार्क कर दिया कि ये nifty का फिफ्थ वेव खत्म हो गया। देन ये जो है ये आपका W X Y X Z या फिर ए बी सी जो भी मार्किंग करे उस हिसाब से मार्केट जो है इधर से आपका पांच सब पे वन एंड देन ये टू हो गया, देन ये थर्ड के लिए मार्केट अपसाइड पे जाने का प्रयास कर रहे हैं। तो इसलिए मेरा एक्सपेक्टेशन है कि nifty जो है वो और bank nifty थोड़ा अलग वे पे चल रहे हैं। तो अभी चलिए nifty का छोटा टाइम फ्रेम पे चलते हैं। तो अभी हम आ गए nifty का वन मिनट का टाइम फ्रेम पे। इधर हम पार्ट डे की तरह लाइव रिप्ले बार के मदद से देखेंगे कि हमारा स्ट्रेटेजी nifty पे आज क्या हो सकता था। पहली बात है, जब इतना बड़ा गैप डाउन होते हैं तो बहुत सारे लोगों को समझ में नहीं आता कि इसको थ्री वेव या फिफ्थ वेव क्या मार्क करे। इसीलिए वो लोग मुझे बोलते हैं कि सर आप लाइव मार्केट पे अपडेट दीजिए, मेरा खुद का भी ट्रेड हो सकता है ना कि सपोज कि आज मैं इंट्राडे कर रहा हूँ तो मैं आप लोगों को अपडेट देने का समय नहीं पाता। तो इसीलिए मैं जो दिखाना चाहूंगा वो ये है कि ये वाला जो जगह है इसको आप थर्ड या फिफ्थ कैसे मार्क कर सकते हैं लाइव मार्केट पर ही। देखिए पहली बात है ये जो है ये आपका लग रहा है कि ये अगर ए है तो ये तब जाकर ये बी होगा, तो बी कहाँ तक होगा। अगर ये ए तीन वेव पर है तो बी जो होगा ये शार्प वे पे बहुत अपसाइड पे जाकर ये जो ए का स्टार्टिंग पॉइंट है इसके आसपास तक चला जाएगा बी, एंड देन ये सी के लिए इतना नीचे आएगा। और अगर ये पॉसिबिलिटी नहीं है, यानी कि ए जो है ये पांच वेव पे डाउन है तो बी इतना ऊपर नहीं जाएगा, बी थोड़ा सा ऐसा अपसाइड पे जाएगा। तो ये वाला जो फॉल है इसका नॉर्मली 38.2% या इसके आसपास तक जाते हैं एंड देन इधर से शार्पली नीचे आएगा। तो बहुत सारे लोगों को समझ में नहीं आ रहा था कि ये वाला जो जगह है इस गैप्स को वो लोग कैसे मार्क करें। उसके लिए मैं आप लोगों को ये fibonacci का सहारा लेने के लिए बोलूंगा। देखिए ये वाला जो जगह है इधर से इधर तक, जो मेरा मानना है कि ये जो है इधर से इधर तक आप, आप अगर fibonacci देखेंगे तो ये जो है ये 78.6% जो है fibonacci का वो है लगभग आपका 18,022 पे। तो अब चलिए देखते हैं कि मार्केट जो है ये वन मिनट का टाइम फ्रेम पे क्या कर रहे हैं। तो इधर देखिए मार्केट जो है इधर से मोटा मोटा एक दो तीन चार पाँच, ये पांच सब वेव मोटा मोटा इधर बना चुके हैं। तो ये ए है, तो ये बी वेव के लिए अगर आपको लग रहा है कि मार्केट जा रहे हैं तो इस बी के अंदर नॉर्मली तीन सब वेव होगा छोटा टाइम फ्रेम का, ए बी एंड सी। तो ए बी एंड सी, ऐसा ही कुछ होगा। तो आप ये वाला जो नीचे आएगा सी के लिए आप कहाँ से पोजीशन लेंगे, तो ये अगर आपका प्रॉब्लम है तो मैं इधर जो बताना चाहूंगा ये जो है ये दोनों का दोनों प्राइस वाइज जो एक fibonacci क्लस्टर बनाए हैं उसका इस्तेमाल कीजिए। देखिए ये अगर तीन वेव पे मार्केट नीचे आए हैं तो ये जो इसके बाद बी वेव जो जाएगा, तीन वेव पे ए बना तो बी वेव जो होगा वो नॉर्मली वेव ए का मिनिमम ये जो बड़ा वाला जो फॉल हुआ उसका 78.6% से अप साइड पे जाएगा। और अगर आपको लग रहा है कि नहीं ये पांच वेव पे नीचे आए हैं तो उस हिसाब से अगर ये ए है तो बी जो होगा वो किसी भी हालत पे अपना जो 78.6% है ये बड़ा वाला फॉल का उसके ऊपर नहीं जा पाएगा। तो अभी चलिए देखते हैं कि ये बी वेव का प्रोजेक्शन हमारे लिए क्या है। तो इधर जो है ये बड़ा वाला बी जो है, इस बी के अंदर जो मैं मार्क कर रहा हूँ ये आपका ए हो गया, ये हो रहा है आपका बी। तो ये जो सी वेव होगा ये नॉर्मली ए और सी एक दूसरे का कितना परसेंट का रिलेशन पे रहते हैं, 100 का। तो इधर से अगर सी वेव जो है ये सब पांच सब वेव पे अगर ये 100% तक चला जाए, यानी कि इस बी के अंदर का जो ए बी सी है वो अगर अपना टारगेट कंप्लीट करेगा छोटा टाइम फ्रेम पे, उसके लिए इधर तक आएगा यानी कि 18,050 तक आएगा, तो बड़ा टाइम फ्रेम का 78.6% का लेवल को ये तोड़ के अप साइड पे जाएगा, राइट। तो ये अगर बड़ा टाइम फ्रेम का 78.6% का लेवल से भी ऊपर जाएगा तब ये वाला जो फॉल है इसको आप पांच सब पे ऐसा मार्क नहीं कर सकते, क्योंकि पांच सब पे ए बनेगा तो बी इतना अपसाइड पे नहीं जाता, ये जो 78.6 है इससे ऊपर नहीं जाता। तो इसीलिए इसको आपको जो मार्क करना पड़ेगा वो है कि ये जो है ये तीन सब पे ए हुआ, ये जो है ये तीन सब पे बी बनेगा जो एक रेगुलर फ्लैट का निशानी है, और इससे थोड़ा ऊपर चला गया तो ये जो होगा ये इरेगुलर फ्लैट हो जाएगा, ठीक है। एंड then ये सी के लिए मार्केट फिर से नीचे आ सकते हैं, ये वाला एक पॉसिबिलिटी हो सकते हैं जो मैं आज भी डिस्कशन कर रहा था। और उसके बाद उस हिसाब से हमको ट्रेड करना चाहिए कि ये वाला जो 100% का लेवल है इधर से अगर हम बाई करेंगे तो ये हो सकता है हमारा एक टारगेट। तो इधर देखिए मार्केट जो है ये लगातार अप साइड पे जाने का प्रयास कर रहे हैं और इधर से जब तक मार्केट जाएगा, जो मैंने आप लोगों को इससे पहले भी बता चुका था कि इचिमोकू जो है इसका आप इस्तेमाल कर सकते हैं। इचिमोकू का ये वाला जो रेड लाइन होते हैं, ये जो बीच का रेड लाइन होता है, ये होता है आपका बेस लाइन। इसके ऊपर जब तक मार्केट रहेगा आप इसको पकड़ के रखिए। लेकिन ये वाला जो जगह है जहां पर ये रेड लाइन को तोड़ के नीचे आ चुके हैं, और अगर आप देखना चाहेंगे तो ये जो है ये 100% का लेवल जो 18,050 का लेवल है एग्जैक्टली उस जगह को टच करने के बाद ही इधर से नीचे आए हैं, यानी कि अपना मोमेंटम जो है वो तोड़ चुके हैं। इधर से जो शार्प मोमेंटम पे जा रहा था एज पर इचिमोकू बोलिए या फिर ये जो fibonacci वाइज बोलिए या फिर जो नॉर्मली हमारा एबीसी पैटर्न बोलिए, उस हिसाब से ये अपना जो fibonacci वाइज जो हमने टारगेट दिया था उस टारगेट को हिट करने के बाद ही ये अपना मोमेंटम को ब्रेक किए हैं। तो तब जाकर इस जगह पर ही आपको प्रॉफिट बुकिंग कर लेना चाहिए था। ऑब्वियसली पूरा दिन जब मार्केट राइज हो रहे हैं तो बहुत सारे लोग इधर से शायद पकड़ के रखने का कोशिश करेंगे, बट ये आपके लिए बोनस पॉइंट है, ओके।
तो इसीलिए मैं बोलना चाहूँगा कि मोटा मोटा ये fibonacci बोलिए, एलियट वेव बोलिए, हार्मोनिक या इचिमोकू, ये सब के सब एक साथ ही काम करते हैं अगर आपको काम करवाना आते हैं तो। लेकिन ये जो fibonacci जो आपका एग्जैक्ट एक्यूरेट टारगेट दे रहे हैं कि इधर से आप एग्जिट कर सकते हैं, उसके बाद इधर से एक फॉल आएगा, उसके बाद जब ये अपना इचिमोकू का कोई एक लेवल को तोड़ेगा तब जाकर आप एग्जिट करेंगे। इससे अपना जो इधर से इधर तक जो भी आपने प्रॉफिट किए होंगे उसका एक अच्छा खासा हिस्सा आप खो रहे होंगे, राइट। तो इसीलिए मैं ये fibonacci का इस्तेमाल पे सबसे ज़्यादा ध्यान देता हूँ। और उसके बाद आप देख पा रहे होंगे ये वाला जो ए है इसका हाई तक ये चला गया, देन मे बी ये बी हो गया, देन ये सी के लिए आएगा। ये हमारा नॉर्मल पॉसिबिलिटी है, थोड़ा अपसाइड पे जाने के बाद अगर चला आएगा तो ये आपका एक इरेगुलर बी हो जाएगा जो ओ ए का 138% के आसपास तक चले जाते हैं। तो ये होना चाहिए हमारा एक मेन काउंट। और अगर ये किसी कारण कल सुबह पे बहुत ज़्यादा गैप अप पे खोल गया, यानी कि 138% ऑफ वेव ए इसका ऊपर अगर ये चला गया किसी कारण, तब जाकर जो मैंने 5 मिनट या 15 मिनट का चार्ट पे आप लोगों को दिखा रहा था कि ये मे बी 1 2 3 4 5 करके ये जो बड़ा वाला 5 है 1 आवर का, उसके अंदर का ये 1 होगा, ये, ये आपका 2 हो जाएगा, देन ये 3, फिर ये 4, फिर ये 5 करके बड़ा वाला जो 5 है वो जाकर तब जाकर खत्म करेगा। तो उम्मीद कर रहा हूँ कि आप लोगों को मैं चाहे इचिमोकू हो, हार्मोनिक्स हो या फिर एलियट वेव हो, इसके माध्यम से मैं आप लोगों को नॉलेज बढ़ा पा रहा हूँ। तो अगर आप लोगों को ये वीडियो अच्छा लगा तो काइंडली आप लोग लाइक और एक अच्छा सा कमेंट कर सकते हैं। और जो दोस्तों पर डे हमारा वीडियोस को लाइक और कमेंट करते हैं उन सबको मेरा धन्यवाद। तो अभी के लिए इतना ही, thank you and good bye.